हेलो दोस्तो आप सबका स्वागत है उनिकलब टिप्स चैनल पर और अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को और बेल आइकन को भी आल पे कर दो और अगर आपको मेरे साथ परसनली कॉल पे बात करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करो वहाँ पे आपको सारे कॉलिंग से डिलेटेड डीटेल्स मिल जाएंगे और ये एक पेट कॉल होगा और कॉलिंग के चार्जेज भी मैं वहाँ पे बता दूँगी और इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में देखे रखा है दोस्तों क्या आपके पार्टनर भी आपसे बातचीत करना बंद कर दिया है क्या बहुत दिनों तक वो आपसे बात नहीं कर रहा है आपको इग्नोर कर रहा है आज मैं इसी के ओपर डिस्क्रिप्श करूंगी तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को ऐसा जब situation होता है जब पार्टनर हमसे बात करना बिल्कुल ही बंद कर देती है उस time हमको कौन से कौन से rules को follow करना होता है उसी के बारे में आज हम discuss करेंगे तो सबसे पहली जो point में आपर बोलूँगी कि ऐसा जब situation होता है कि पार्टनर ने पूरा ही आपसे बात करना बंद कर दिया होता है उस time पे उसको थोड़ा space देना चाहिए उसको time दो उसका थोड़ा wait करो लेकिन हम क्या करते हैं हम time देना तो दूर की बात है हम उसके पीछे भागने लगते हैं हम उसको calls करते है messages करते हैं उसमें हम फरियात करते हैं कि तुम मुझे time नहीं देते हो तुम मुझसे बात नहीं करते हो, तुम पहले जैसे नहीं रहे, तुम अब चेंज हो गए हो, मुझे इग्नोर कर रहे हो, तो हम इतना कमप्लेंड करने लगते हैं, कि वो जो इनसान है वो बहुत इर्टेट होता है, क्योंकि उसको ये चीज आपको इग्नोर कर रहा है, या इ सब इनसान के साथ लागू होता है, कि जब हम उसको कुछ बुरा कहते हैं, अगर वो कर भी रहा है, उस चीज को अगर आप मुझ पे ऐसे बोलोगे, तो किसी को भी अच्छा नहीं लगेगा, है ना, तो वही बात होता है, कि आप जब बोलते हो, कि तुम मुझे कॉल नहीं क यह लगता है, कि क्या बात करूंगा, या क्या बात करूंगी इससे, जैसे ही बात करूंगा, वैसे ही, पकादेगी, फिर मुझे उल्टा सिदा болलने लगता है, जगडा करने लगता है, तो अच्छा बेशना के बाते हो, तो यह इसारी चीज़े आपको बिलकुल देना है डिपेंड करता है आपके relationship का जो situation है उसके उपर की आपका जो relation है वो कितना जादा खराब हो चुका है उसके उपर आपको space देना है ठीक है minimum 10 दिन का देना चाहिए और maximum जो है वो आप one month का पकड़ के चल सकते हो उसको space दो उसको थोड़ा time दो जितना आप उसको time द होता जाएगा और जैसे ही कम होता जाएगा वो आपके पास लोटेगा वो आपसे बात करना चाहेगा या चाहेगी लेकिन आपको उसके लिए ना उसको time देना होगा और हां यह जो process है इसमें थोड़ा patience रखना पड़ेगा ऐसा नहीं कि एक-दो दिन में हो जाता है ठीक है लोग नहीं कर पाते हो patience नहीं रख पाते हो patience नहीं रख पाओगे तो नहीं चलेगा ठीक है अगर patience रख लिए तो यह work करता है 100% work करता है second जो point है वो है इतने दिन बातचीत बंद होने के बाद जब partner आपसे बात करने के लिए interest शो करता है तो उस time आप अच्छे से बात करो normally बात करो पिछला जो भी आप दोनों में misunderstanding हुई थी जो भी fights हुआ था ना उसको लेके please मत बात करना normal बात करो कैसे हो क्या चल रहा है आजकल ऐसे ठीक है उसके बाद जब वो खुद से आपसे relationship related कुछ बात करे तो उसको उसका जवाब दो बट अच्छे तरीके से तो ऐसा कि जगरने लग जाओ ठीक है अगर जगरने लग जाओ गये अगर complain करने लगोगे तो दोबारा वहाग जाएगा या भाग जाएगी ठीक है क्योंकि उसको लगेगा कि अरे यार फिर से स्टार्ट हो गया इसका या फिर से यह शुरू हो गई तो ऐसा बिलकुल भी यह गलती मैसेज पर बात कर लेते हो थोड़ा सा एक दो कॉल होने के बाद आप उठाओ या फिर एक दो कॉल करने के बाद उठाओ ही मत उसके बाद खुद से आप 10 मिनिट गैप ले लो या फिर आधा गंटा गैप ले लो उसके बाद खुद से कॉल करो तो उसको भी थोड़ा सा अच् मत करो ताकि उसको थोड़ा थोड़ा तड़ब भी रहे आपके लिए ठीक है ना तो ऐसे करके इस चीज को मेंटेन करके रहो गे ना तो कभी भी पार्टनर का जो इंटरेस्ट है ना वो आपके उपर कम नहीं होगा और आपका जो रिलेशनशिप है वो एक हेल्दी पसंद आये होगा और वीडियो अगर पसंद आये तो प्लीज जार वीडियो को एक लाइक जरूर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना अगर चैनल पे नए हो तो और जितना हो सके वीडियो को शेयर कर देना थैंक यू